भद्रवाह वन संभाग के नीरू वन परिक्षेत्र के कंपार्टमेंट नंबर अठारह में पेड़ों की कटाई में तेजी से वृद्धि हुई है। लोगों ने वन विभाग पर हरे सोने की लूट के लिए मूकदर्शक के रूप में कार्य करने का आरोप लगाया है। लकड़ी तस्करों ने पिछले सप्ताह से अपनी गतिविधियों को तेज कर दिया है और उस क्षेत्र में सबसे अधिक नुकसान पहुंचाया है, जो घने देवदार और शंकुधारी जंगलों का घर है। तस्करों द्वारा बेरहमी से काटे गए पेड़ों की कुल संख्या का अनुमान नहीं लगाया जा सकता है, लेकिन जंगल के विनाशकारी दृश्य लूट के पैमाने पर लगभग पर्याप्त है। हालांकि वन अधिकारियों ने दावा किया है कि उन्होंने इस तस्करी को रोकने के लिए अभियान तेज कर दिया है। स्थानीय लोगों ने विभाग पर इसमें शामिल अधिकारियों को बचाने का आरोप लगाया है। स्थानीय लोगों ने कहा कि लकड़ी माफिया द्वारा अवैध वनों की कटाई से क्षेत्र का वन क्षेत्र तेजी से कम हो रहा है और वन अधिकारियों पर लकड़ी तस्करों के साथ हाथ मिलाने का आरोप लगाया। दिन के उजाले में बड़ी संख्या में पेड़ काटे गए हैं, उन्हें कोई नहीं रोक पा रहा है। वन अधिकारियों ने सब कुछ होने दिया। वन अधिकारियों और लकड़ी तस्करों के बीच साठगांठ है, ऐसा गंभीर आरोप सामाजिक कार्यकर्ता ने लगाया है। सुनिए और क्या कहा।
देखें, इस वक्त जो है कंपार्टमेंट नंबर ये अठारह है, Neeru range Bhaderwah forest division. और यहाँ का नज़ारा जो है आपने देखा तो किस प्रकार जो है फॉरेस्ट हमारा जो ग्रीन गोल्ड है उसकी लूट किस स्पेस पर जो है चल रही है। ऐसे ऐसे पेड़ गिराए जा रहे हैं जो आगे जो है सदियों तक खड़े रह सकते थे और लोगों को जो ऑक्सीजन प्रोवाइड कर सकते थे। ये देवदार का पेड़ है जिसकी एज जो है सैकड़ों साल होती है, लेकिन किस बेदर्दी से इसको कत्ल करके जो है इसको जो है गिराया गया है और फिर जो है यहाँ से इसका मटेरियल ले लिया गया है। तो इस पेस पर अगर जो है जंगलों की कटाई चलती रही तो आने वाले समय में हम जिन घने जंगलों पर नाज करते हैं तो इनका नाम और निशान जो है हमें देखने के लिए नहीं मिलेगा। और मुझे लगता है कि आने वाले समय में हम बच्चों को जो है कहानी सुनाया करेंगे कि हमारे जंगलों में भी देवदार के पेड़ होते थे।
देखिए, आप नीरू रेंज की हम बात करेंगे। इस वक्त हम कंपार्टमेंट नंबर अठारह Neeru range forest division Bhaderwah में बैठे हुए हैं और मेरे ठीक पीछे आपको देखने को मिलेगा एक लाश पड़ी हुई है। ये सिडार का पेड़ है, देवदार का पेड़ है जिसको गिराया गया है। ग्रीन फेलिंग हुई है इस कंपार्टमेंट नंबर अठारह में। और जंगलात का महकमा जो नींद से जागने के बाद इस वक्त कहीं हमारे आने के बाद में यहाँ पे आने के बाद में यहाँ पे मौका और जायज़ा करके गया है और उनके मुताबिक अगर देखा जाए तो उनका कहना है कि इस कम से कम पच्चीस से तीस स्लीपर्स की स्मगलिंग हुई है।
तो ये बड़ा बदकिस्मती का मकाम है। नीरू रेंज में ही नहीं बल्कि फॉरेस्ट डिवीज़न भद्रवाह के मुख्तलिफ ब्लॉक्स की अगर बात करें, हर एक ब्लॉक में जो है कटाई ज़ोरों पे जारी है। कटर्स का इस्तेमाल जो जिन पे पाबंदी नाफिज की गई है सरकार की जानिब से, कटर्स का इस्तेमाल होता है, लेकिन जंगलात महकमा के कान पे जूं नहीं रेंगती। इनके जो हुक्काम हैं वो कार्रवाई जब तक नहीं करेंगे कभी भी कार्रवाई नहीं करते हैं। ऐसे ऐसे अमले के ख़िलाफ़ जिन अमले को यहाँ पे तैनात किया गया है, इनका मुहाफ़िज़ बनाया गया है, इनकी हिफाजत के लिए, इन जंगलों की हिफाजत करने के लिए यहाँ पर तैनात किया गया है, वो लोग कहाँ हैं? वो लोग उन लोगों।